दोस्तों हर महिला को सुबा उठकर अपने पती के साथ कर लेना चाहिए ये काम आए जानते हैं इस वीडियो के माध्यमसी के कौन सा वो काम है जिसे करने से आपके घर में सुख समरिध्य और लक्ष्मी जी का वास होगा दोस्तों कोन है जो मा लक्ष्मी की कृपा ना पाना चाहता हूँ अगर आप भी माता लक्ष्मी का आशिरवाद चाहते हैं तो कमेंस में जरूर लिखे जै मा लक्ष्मी जै माता दी दोस्तों माता रानी के लिए एक लाइक तो जरूर बनता है दोस्तो हमारे भारतिय समाज में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो धर्म की बातों को मानते हैं और बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो धर्म की बातों को नहीं मानते फिलहाल जो लोग मानते हैं उनके लिए आज हम कुछ खास लेकर आए हैं दोस्तों दरसल सुबह उठना स्वास्ते के लिए बहुत ही फायदे मन होता है खास का सुबह जल्दी उठना और ये बात शास्तरों में भी बताई गई है इतना ही नहीं शास्तरों में ये भी बताया गए है कि सुबह उठकर क्या करना चाहिए और क्या नहीं तो चलिए दोस्तों आज के इस विडियो में हम आपको ऐसे ही कुछ कामों के बारे में बताएंगे जो कि हर महिला को सुबह उठकर जरू करने चाहिए नमबर एक पानी पीना दोस्तों हर किसी को सुबा उठकर पानी पीना चाहिए हाल आपकी बहुत सारे लोग बिस्तर पर ही चाय पीना पसंद करते हैं लेकिन अगर आप सुबा उठकर पानी पीते हैं तो यह आपके स्वास्तिय के लिए तो फायदे मन रहेगा ही साथ ही साथ हमारे शास्त्रों के अनुसार भी सुभा सुभा खास करके घर की महिलाओं का खाली पेट पानी पीना बहुत ही जरूरी बताया गया है पर ऐसा करने से आपकी बहुत सारी बिमारिया भी दूर हो जाती है दरसल दोस्तों सुभा उटकर पानी पीने से आपका पेट साफ रहता है इससे आपको पेट संबंदित बिमारिया नहीं होती दोस्तो सुभा उठकर स्नान करना बहुत ही लापकारी होता है अगर कोई महिला सुभा उठकर स्नान करती है तो उसके घर में हमेशा सुख और शान्ती बनी रहती है और उसका पूरा दिन खुशनुमा बना रहता है इतना ही नहीं पुरानी मान्यताओं की माने तो महिला सुभ जरूर करनी चाहिए वो भी खास कर सुभा के समय दोस्तों तुलसी के पौधे को लेकर ऐसी मान्यता है कि इसकी पूजा करने से घर में सुख और शांती बनी रहती है इतना ही नहीं तुलसी के पत्ते का इस्तमाल भी ओश्दी के रूप में किया जाता है नमबर चार मन पसंद गाना सुनना दोस्तों ऐसी माल्यता है कि अगर आपका मूड खराब है तो संगीत सुनते ही मूड ठीक हो जाता है अगर सुभा के समय संगीत सुना जाए तो ये डिप्रेशन को खत्म करता है और मन में एक नई ताज़गी को जन्म देता है और दोस्तों नमबर पांच है पती के साथ प्रेम करना दोस्तों अगर महिलाएं शादी शुदा है तो उन्हें सुबा उटकर योग करना चाहिए और फिर उसके बाद अपने पती के साथ थोड़ा प्रेम कर लेना चाहिए ऐसा करने से आप दोनों के बीच में प्यार बढ़ेगा और आपका रिष्टा पहले से और जादा मजबूत बन जाएगा तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंस में जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शियर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद दोस्ता आपका दिन शुब रहे जय मालक्षमी जय माता दी